नूह हिंसा को लेकर मौजूदा सरकार पर लगातार सवाल खड़े किए जा रहे थे, लेकिन अब विधायक maman khan को लेकर पूरी तरीके से अटैकिंग मोड में आ गई है भारतीय जनता पार्टी। maman khan के किस बयान को लेकर बीजेपी कांग्रेस पर इतना हम, हमलावर है और maman khan का नाम क्यों सामने आ रहा है, इसे आप सुनिए।
ये monu manesar दिखाता है, कहीं अमित शाह के साथ फोटो खिंचवा रहा है, कहीं अरुण जेटली के साथ फोटो खिंचवा रहा है। क्या डराना चाहता है ये मेवातियों को कि मैं इतना बड़ा आदमी हूं? अब के मंत्री याद रखना, ये मेवात गए, इसकी प्यास ही ना फोड़ी तो मेवात भी हमसे कौन कहेगा। इसने बहुत आतंक उठा लिया मेवात में, तीन लड़कों की हमारी जान ले ली है इसने।
देखिए, सदन में दिया हुआ ये बयान है और इस बयान पर आरोप ये है कि maman khan भड़काने की कोशिश कर रहे थे। maman khan पर अब निशाना साधा जा रहा है, अटैक बीजेपी की तरफ से किया जा रहा है। हालांकि maman khan ये कहते हैं कि अगर उनकी विधानसभा में एंटी सोशल एलिमेंट अपराध करेंगे तो उसको विधानसभा में उठाना उनकी जिम्मेदारी है और उन्होंने वही किया। maman khan ने कहा कि नूह में हुई हिंसा के लिए सरकार ही जिम्मेदार है।
जो इस मुद्दे को भड़काने की मेन जड़ है वो बिट्टू बजरंग है। वो क्या कहता है? वो कहता है हम ससुराल आए और बताया नहीं कि मुलाकात नहीं हुई, इसलिए हम पूरी लोकेशन देंगे। अभी हम पाली में हैं, अब निकलेंगे धोस से, फूल मालाएं तैयार रखना रखना जीजा आ रहे हैं। मैं फिरोजपुर झिरका का विधायक हूँ। मेरी विधानसभा में कुछ असामाजिक तत्वों ने गुंडागर्दी उठा रखी थी, चाहे शेखपुर की थी, चाहे रावली की थी, चाहे बसई में खाजादा की थी, या फिर घाटमी का की जो दो लड़के जिंदे जलाए थे। सरकार के सामने विधानसभा में रखना मेरा कर्तव्य है। विधानसभा में लोगों ने इसीलिए भेजा हूं कि हमारे हलके में जो बात हो उनको उठाएं। मैंने ये भी कहा सरकार से कि जब आपके पास पुलिस फोर्स है, एस पी है, डी एस पी है, डी जी पी है, सारे तंत्र है, जो लोग गलत काम करते हैं उनको आप क्यों सजा नहीं देते, पुलिस उनको क्यों नहीं पकड़ती? इसका मतलब सरकार फेल है। इसके लिए जिम्मेवार कौन है? सरकार जिम्मेवार है। मैंने उसी बात को लेकर कहा था, यदि आप लोग हमारी रक्षा नहीं करते हो तो हमें अपनी खुद रक्षा करनी पड़ेगी। इसीलिए मैंने प्याज के बारे में बात की थी विधानसभा में।
तो maman khan अपने बयान पर जरूर सफाई दे रहे हैं, लेकिन वो ये नहीं बता पा रहे कि विधानसभा के अंदर ये किस भाषा का इस्तेमाल विधायक कर रहे थे और ये प्याज का उदाहरण देकर क्या धमकाने की कोशिश नहीं थी, क्या लोगों को उकसाने की कोशिश नहीं थी। maman khan के अलावा इस दंगा का एक और चेहरा है जिसके सबसे ज्यादा नाम की चर्चा हो रही है और वो है monu manesar. लेकिन मोनू का कहना है कि दंगे के पीछे maman khan का हाथ है, maman khan ने लोगों को भड़काया है। मोनू ने कहा कि maman khan ने प्याज फोड़ने वाली बात कही, जिसके बाद यह हिंसा भड़की।
अच्छा, एक बात ये भी सामने आ रही है, जैसे अब आपने कहा कि maman khan का एक वीडियो जो पुराना उनका विधानसभा में दिया गया बयान था, प्याज फोड़ने वाला जो एक बयान था, तो क्या लगता है आपको कि maman khan की बयान की वजह से, इस तरह के भड़काऊ बयान की वजह से ये सब हुआ है?
बिल्कुल maman khan की वजह से हुआ है। जितनी भी पोस्ट है, आप कितनी पोस्ट, मैंने स्क्रीनशॉट सौ स्क्रीनशॉट ले रखे हैं। अरे maman khan जी ने कहा है कोई किसी का कुछ नहीं होगा, तुम प्याज सी फोड़ दो, आ रही है यात्रा, भगवा यात्रा कर दो काम, monu manesar आ रहा है। सिलेंडरों सिलेंडर जो होते हैं गैस सिलेंडर रोड पे रख के दिखाए जा रहे हैं कि monu manesar आएगा, इससे उड़ा दिए जाएंगे। बम की फोटो लगाई जा रही है स्टेटस पर कि monu manesar आएगा तबाह कर देंगे। सो तो ये कोई शोभा कोई है, ये सिर्फ उनके है, उनको ये कहनी चाहिए थी, उनकी एक वीडियो ये होनी थी संसद में या कहाँ पे, monu manesar दोषी पाया जाता है तो बिल्कुल उसको अंदर देना चाहिए। अपने समाज से कहना था कि गो हत्या मत करो, वो आएंगे नहीं, वो आएंगे फिर हम देखेंगे, गो हत्या नहीं करोगे तो कैसे आएगा कोई, ऐसे कोई किसी को परेशान करेगा तो फिर हम खड़े हैं। फिर अच्छे भी लगते हो विधायक कि हाँ भाई समाज के हित में है, सबके हित में है, मतलब एक मानव धर्म के हित में है। मैं मुस्लिम धर्म के बारे में कुछ नहीं कह रहा, लेकिन मैं तो जो कह रहा हूं अपने सनातन के बारे में कह रहा हूं। अरे हमारी गौ माता को मत काटो, हमारा मामला ही खत्म हो जाएगा।
monu manesar नासिर जुनैद हत्याकांड में आरोपी है, पुलिस तलाश कर रही है। monu manesar वीडियो बनाता है और ये कहता है कि मैं ब्रजमंडल यात्रा में शामिल होऊंगा और इसी का असर देखने को मिलता है कि हिंसा हो जाती है। लेकिन monu manesar ये कह रहा है कि कांग्रेस विधायक maman khan ने भड़काऊ बयान दिया जिसका जिसकी वजह से हिंसा हुई। जब IndiaTV संवाददाता ने monu manesar से उसके वीडियो के बारे में पूछा, उसने क्या कहा यह भी सुनिए।
वो क्या आपकी जो वीडियो आपने डाला कि आप मेवात जा रहे हैं उसके बाद हिंसा हुई है? क्योंकि अब सवाल हर जगह यही उठाए जा रहे हैं कि जो आपने वीडियो डाला है वही मुख्य वजह है मेवात की हिंसा। क्या कहना है आपका इस पर?
जय गौ माता जय श्री राम, क्योंकि हमारी शुरुआत ही जय श्री राम और जय गौ माता के नाम से होती है। सबसे पहले तो मैं न्यूज पे बताना चाहता हूं कि हमारा उस वीडियो में ऐसा कोई है ही नहीं जिससे हम वीडियो में दोषी पाए जाए या वीडियो में मैंने कोई भड़काऊ कही हो या किसी जाति विशेष या किसी समुदाय के बारे में कहा हो। मैंने कोई भी जाति विशेष या समुदाय के बारे में नहीं कहा और मेरा उनसे मतलब ऐसा कोई भाव भी नहीं है। और रही बात उसकी, हमारी शोभा यात्रा थी, उसमें मैं मौजूद ही नहीं था किसी कारणवश, क्योंकि हमारे अधिकारियों ने मना कर दिया था कि आप मत जाइए, तो मैं नहीं गया।
वायरल वीडियो पर कह रहा है कि मैं जाने वाला था लेकिन मैं नहीं गया क्योंकि प्रशासन की तरफ से समझाया गया था कि जरूर जो बाकी लोग थे, जो समाज के लोग थे, उनकी तरफ से समझाया गया था कि अगर वो जाएगा तो दंगा भड़केगा। और जो सवाल monu manesar से किए गए, जो IndiaTV ने सवाल पूछे, उस पर क्या कहा monu manesar ने, आप सुनिए।
अच्छा, शोभा यात्रा के बाद जो ये हंगामा हुआ, शोभा यात्रा पर पथराव हुआ, उसके बाद इतनी हिंसा हुई मेवात में, आ, ये कहा जा रहा है कुछ फोटोज आपके जिसमें आ, गले में आपने माला आ, डाली हुई है, आ, किसी गाड़ी में आप सफर कर रहे हो, शायद सनरूफ से बाहर निकलकर वो फोटो ली गई है, तो मेवात के कुछ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर वो फोटो डालकर कहा गया कि monu manesar Mewat आ गया, क्या आप गए?
मैं बिल्कुल दावे के साथ कह सकता हूं मेरी वो वीडियो यहाँ की नहीं है, वो कार्यक्रम पढ़ेणी के युवाओं के द्वारा किया गया था और वो तावड़ू की वीडियो है वो, और वो दो हज़ार बाईस की वीडियो है, वो अब की वीडियो नहीं है।
monu manesar ने तमाम सवालों के जवाब दिए। monu manesar ने यह भी बताया कि दरअसल उसका नाम तो सिर्फ इस्तेमाल किया जा रहा है, दंगा भड़काने के पीछे साइबर फ्रॉड को छिपाना था, साइबर फ्रॉड का कनेक्शन था। अब ये साइबर फ्रॉड का कनेक्शन इस दंगे से कैसे जुड़ रहा है ये मैं आपको बताती हूं। मैं आपको ये बताने जा रही हूं कि नूह दंगे का साइबर क्रिमिनल कनेक्शन क्या है, क्यों साइबर थाना जलाया गया। इकतीस जुलाई को दंगाइयों ने शोभा यात्रा पर हमला किया, मंदिर को निशाना बनाया, लोगों की गाड़ियों में तोड़फोड़ की, आगजनी की। साथ ही उन्होंने नूह के साइबर थाने पर भी अटैक किया था और थाने को पूरी तरह जला डाला था, सारे रिकॉर्ड्स जला दिए थे, लैपटॉप और जो कंप्यूटर थे उन्हें जलाया गया था, उन्हें लूटा गया था। इस थाने पर हमले के बारे में एक खुलासा हो रहा है और खुलासा यह है कि साइबर थाने पर जो मकसद था हमला करने का वो ये था कि तमाम सबूतों को खत्म कर दिया जाए। उसके बारे में विस्तार से मैं आपको जानकारी देती हूं। दरअसल ये साइबर थाना क्या कर रहा था जिसकी वजह से दंगाइयों के निशाने पर आ गया। नूह दंगे से जुड़ा सबसे बड़ा खुलासा यह है कि दंगाइयों ने साइबर थाने पर साइबर क्राइम से जुड़े रिकॉर्ड मिटाने के लिए हमला किया था। इसीलिए उन्होंने थाने में रखे कंप्यूटर से लेकर सारी फाइलों को जला डाला। दंगाइयों का मकसद साफ था कि अपने खिलाफ थाने की फाइलों में रखे सबूतों को चुन चुन कर मिटाना है। साइबर थाने पर हमले का पूरा ब्यौरा पुलिस की एफ I R में दर्ज है। एफ I R में लिखा गया है कि इकतीस जुलाई को दोपहर में करीब साढ़े तीन बजे हजारों की संख्या में दंगाइयों की भीड़ आई, थाने का घेराव किया, पत्थरबाजी की, पुलिस वालों को जिंदा जला देने की धमकी दी, फिर एक बस टकराकर थाने की दीवारों और मेन गेट को तोड़ दिया। इसके बाद पुलिस के ऊपर अवैध असलहों से फायरिंग की गई। पुलिस ने भीड़ को कंट्रोल करने के लिए आंसू गैस के गोले भी छोड़े, लेकिन जब पुलिस नहीं मानी तो हवाई फायरिंग की गई। लेकिन तब तक सब कुछ तबाह दंगाई कर चुके थे। साइबर थाने में जो भी सबूत मौजूद थे उन सबूतों को खत्म कर चुके थे। दरअसल इसी साइबर थाने ने कार्रवाई की थी। कार्रवाई करके जो साइबर फ्रॉड में शामिल लोग हैं उनके खिलाफ सबूत जुटाए जा रहे थे और इन्हीं सबूतों को मिटाने की कोशिश की गई थी। आपके जहन में सवाल जरूर आ रहा होगा कि दंगाइयों ने लैपटॉप, कंप्यूटर, सरकारी फाइलों में आग क्यों लगाई, लैपटॉप को लेकर फरार क्यों हो गए, क्योंकि दंगा करने वाले तो सिर्फ हिंसा करने आए थे, लैपटॉप से उनका क्या वास्ता। तो इसकी जो वजह है वो ये है कि अप्रैल में हरियाणा पुलिस का इस इलाके में एक बहुत बड़ा ऑपरेशन चलाया गया था। हरियाणा पुलिस ने अप्रैल में साइबर अपराधियों के खिलाफ सबसे बड़ी रेड की थी। नूंह जिले में एक साथ पांच हजार पुलिसकर्मियों ने छापा मारा था। तकरीबन चौदह गांव में तीन सौ जगहों पर एक साथ एक्शन हुआ था। इसके बाद नूंह जिले से एक सौ पच्चीस साइबर अपराधियों को गिरफ्तार भी किया गया था। जिन अपराधियों को गिरफ्तार किया गया था उनमें बहुत सारे मोस्ट वांटेड थे। उनके खिलाफ दूसरे राज्यों में भी केस चल रहे थे। इन सबकी जांच नूंह के साइबर थाने में चल रही थी, जिसे जलाने की कोशिश की गई। इसी जांच से जुड़े रिकॉर्ड और सबूतों को मिटाने के लिए यह हमला किया गया है। पुलिस वाले ये बताते हैं कि इस कार्रवाई को करने में कई सालों का समय लगता है। इस कार्रवाई को अंजाम देने के लिए बहुत सारे सबूत जुटाने पड़ते हैं, जिसे पल भर में नष्ट कर दिया गया। ये बौखलाहट थी साइबर फ्रॉड्स की।
हम इस समय नूंह के साइबर क्राइम थाने पर मौजूद हैं। ये वो थाना है जिसमें सोमवार को दंगाइयों ने जमकर तोड़फोड़ की। आप इस थाने के बाहर की तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, हालात हम आपको दिखा रहे हैं कि किस तरीके से इस थाने के अंदर तोड़फोड़ की गई। ये क्योंकि मेन गेट जो साइबर क्राइम थाना है उसका बंद था, पुलिस ने उसको अंदर से लॉक किया हुआ था। लगातार दंगाई उसको तोड़ने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन जब वो इसमें सफल नहीं होते हैं तो बक, तो बाकायदा इस बस को लेकर आया जाता है। ये बस देखिए, बस से जो साइबर क्राइम थाने की दीवार है उसमें जोरदार टक्कर बस से मारी जाती है और जब ये दीवार टूटती है तो उसके बाद दंगाई इस साइबर क्राइम थाने के अंदर घुसते हैं। यहाँ से वो लोग अंदर जाते हैं, थाने के अंदर जाकर वो जमकर तोड़फोड़ करते हैं। जो कंप्यूटर लगे हुए थे, जो लैपटॉप थाने के अंदर थे, इसके अलावा जो सरकारी फाइलें थी उनमें उनको आग के हवाले कर दिया जाता है, तोड़फोड़ उसमें की जाती है और कई लैपटॉप लेके जो दंगाई थे वो यहाँ से फरार हो जाते हैं।
ये वो साइबर थाना था जिसे जलाया गया। साइबर थाने को क्यों जलाया गया, इसकी पूरी कहानी मैंने आपके सामने रखी। ये पूरा इलाका क्या है ये भी आप समझिए। दरअसल ये पूरा इलाका साइबर ठगी के लिए पूरे देश में कुख्यात है। मेवात क्षेत्र में नूंह जिले के साथ साथ राजस्थान के भरतपुर और अलवर जिले तक ये फैला हुआ है। इसमें यू पी के मथुरा का भी कुछ हिस्सा आता है। ये लोकेशन ही इन साइबर ठगों के लिए बहुत काम आती है। जब भी रेड होती है ये दूसरी जगहों पर आसानी से भाग जाते हैं। मसलन आप ऐसे समझिए कि अगर रेड नूंह में मारी गई तो भागकर राजस्थान में चले जाते हैं, अगर राजस्थान नहीं जा पाए तो भागकर मथुरा चले जाते हैं और पुलिस राज्यों की जो सीमा है उसमें उलझ जाती है, जिसका सीधा सीधा फायदा इन साइबर ठगों को होता है। पिछले कुछ सालों से देश में साइबर ठगी के दो प्रमुख केंद्र हैं। पहला झारखंड का जामताड़ा और दूसरा ये मेवात, जिसे अब मिनी जामताड़ा कहा जाने लगा है।
इस इलाके में ये पूरा साइबर ठगी का धंधा लॉकडाउन के समय से शुरू हुआ था, क्योंकि उस वक्त यहाँ के युवा अपने घर लौट आए, कोई काम धंधा नहीं था, तो उन्होंने ये साइबर ठगी शुरू कर दी। इसकी जानकारी पुलिस को हुई, पुलिस ने कार्रवाई की, सबूत जुटाए, जिन्हें पल भर में तबाह कर दिया गया। इन साइबर ठगों ने तमिलनाडु, केरल, महाराष्ट्र, कर्नाटक जैसे राज्यों के लोगों को निशाना बनाया है, क्योंकि तमिलनाडु या केरल से साइबर ठगी के केस में यहां पुलिस का आना मुश्किल होता है। इसीलिए मेवात में बैठकर जो साउथ के इलाके हैं, जो दूर दराज के राज्य हैं, वहां के इलाकों को निशाना बनाया गया, वहां के लोगों को ठगा गया, क्योंकि वहां की पुलिस का यहां आना मुश्किल हो जाता है। इसीलिए इसका फायदा साइबर फ्रॉड्स की तरफ से उठाया गया। पुलिस ने कार्रवाई की, की तो इस दंगे की आड़ में पुलिस की उस कार्रवाई पर पानी फेरने की कोशिश की गई है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India T V news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।